Hello friends, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हम 324 AZ 2023 मैथमेटिक्स का पूरा Solution लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, इसके बाद सारे क्वेश्चन के ऑब्जेक्टिव हल देखेंगे। तो चलिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन था कि सम, समुच्चय एक कामा दो कामा तीन कामा चार पाँच में आर बराबर इतना दिया गया A comma B such that B equal to A plus one द्वारा परिभाषित संबंध होगा। सतुल्य और सममित नहीं किंतु संक्रामक, स्वतुल्य और संक्रामक नहीं किंतु सममित, स्वतुल्य नहीं सममित नहीं और ना ही संक्रामक, सममित और संक्रामक नहीं किंतु स्वतुल्य। तो इसका हमारा सही आंसर कौन सा हो जाए? थर्ड करेक्ट हो जाए, ना ही स्वतुल्य था ना सममित और ना ही संक्रामक, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद था next question, f x equal to x square plus five equal द्वारा परिभाषित फलन एफ आर टू आर होगा। आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, एक एक और आच्छादक, बहु एक आच्छादक, एक एक किंतु आच्छादक नहीं, ना तो एक एक ना ही आच्छादक। तो इसमें देखिए माइनस वन पर आपको एक ही वैल्यू मिलेगी, तो ये बहु एक और आच्छादक हो जाए। कौन सा हो जाएगा? बहु एक आच्छादक, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका सबसे बढ़िया क्वेश्चन था, वर्ग ए वर्ग आव्यूह इस प्रकार है, A square equal to A, तो ए प्लस आई का whole cube minus seven A बराबर होगा A minus I A I three A. तो इसमें ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा आई। इसके बाद था सदिश पर सदिश का प्रक्षेप ज्ञात करना। तो आप प्रक्षेप का सूत्र क्या था? ए डॉट बी अपॉन जिस पर प्रक्षेप ज्ञात करना होता, मान लीजिए बी पर ज्ञात करना, तो ये था। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ हो जाएगा जीरो। इसके बाद था इंज्ञा अवकल समीकरण d cube upon d x square की whole square plus x square d two y upon d x की whole cube plus seven by sine x की कोटि होगी टू थ्री पाँच छः। तो इसकी कोटि कितनी होगी? जितनी अवकलज होगा, तो कितने का है? तीन का अवकलज है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा तीन। इसके बाद इंग्लिश वर्जन दिया गया है, आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके बाद था कॉस सेक इनवर्स एक्स का मान ज्ञात की, तो कॉस है, इसको पहले हम कॉस में बदलेंगे तो cos inverse one upon x हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Cos inverse one upon x. तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी? वन अपॉन एक्स आएगी। इसके बाद था ए बी आपको ज्ञात करना था, ए दिया गया बी दिया गया, तो इसका कितना आएगा? जीरो माइनस चार दस, कितना आएगा? जीरो माइनस चार और दस। और इसके बाद ये शायद तीन था, तो आप लोग इसे आपने कर लिया होगा ये। इसके बाद था द्वारा परिभाषित फलन f equal to R to R पर सतत एक्स बार जीरो पर सतत है, जांच करना था। तो ये देखिए असतत था।
क्या था? असतत था, क्योंकि एफ जीरो एक्स जीरो बराबर कितना दिया, एक दिया है, और एफ एल एच एल पर आपका तीन आएगा, तो ये हो जाएगा असतत। इसके बाद था f sec square sec sec x plus tan x d x का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना था, इसको अंदर ले जाते सेक स्क्वायर एक्स हो जाता और tan x sec x tan x हो जाता। सेक स्क्वायर टेन एक्स का होता है और ये सेक एक्स का होता है, तो sec x plus tan x plus sec x plus c का मान हो जाएगा। इसके बाद था दो घटनाएं दी गई थी आपको, जीरो पॉइंट छः पी ए बराबर इतना, पी बी बराबर इतना, तो पी ए इंटरसेक्शन बी आपको दिया गया था। आपको ज्ञात करना क्या था, पी ए अपॉन बी ज्ञात करना था, तो क्या हो जाएगा P A intersection upon P B. तो वैल्यू रखेंगे तो इंटरसेक्शन आपको जीरो पॉइंट इतना दिया गया था और ये दिया था तो जीरो पॉइंट थ्री, तो इसे हम डिवाइड कर दें तो वन अपॉन टू आएगा, कितना आएगा वन अपॉन टू। तो ऑप्शन नंबर आपका पी अपॉन बी का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलते हैं। ये आपको सिद्ध करना था y equal to a e की power a cos inverse x, तो सिद्ध कीजिए इतना। इसके बाद था इसमें आपका सूत्र लिखना था, one upon under root x square minus a square वाला था, तो इसको आपको क्या करना था, एक्स बराबर क्या मानते, एक्स बराबर आपको सेक थीटा मानना था। क्या मानना था, एक्स बराबर ए सेक थीटा मानना था। इसके बाद था इसका आपको a cross B plus C B plus इसको करेंगे तो आपका मान कितना आएगा, जीरो आएगा। हल करने पर कितना आएगा, जीरो आएगा। इसके बाद था इसकी इससे दूरी ज्ञात करनी थी, तो इसका उत्तर कितना आ रहा था, तेरह अपॉन सात आ रहा था। कितना, तेरह अपॉन सात मात्रक आ रहा था। कैसे निकालते हैं, तो सबसे पहले इसमें हम समीकरण बनाएंगे तो हमारा कार्तीय समीकरण बनेगा थ्री जेड थ्री वाई और टू जेड बनेगा minus four equal to zero. इसका सूत्र होता है, क्या होता है, A x plus B x plus C y minus d upon under root a square plus b square plus c square से करना था। इसके बाद था उस समतल का सदिश एवं कार्तीय समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने कामा से होकर जाता है और सदिश पर लंबवत है। तो इसमें आपको सूत्र लगाना था कौन सा, आर डॉट एन बराबर ए वेक्टर डॉट एन बराबर करके आपको दोनों कार्तीय समीकरण निकालने थे। इसके बाद y square into A B A B square minus x square को निरूपित करने वाला का अवकल समीकरण आपको ज्ञात करना था। सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, y square A B square minus a x square. तो इसमें सबसे पहले एक बार हम करेंगे d y over d x, तो हमारा टू एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, टू ए एक्स हो जाएगा। एक बार और करेंगे तब यहाँ से एक्स खत्म हो जाएगा, सिर्फ ए स्क्वायर बचेगी। एक बार फिर और करेंगे तब आपका ए खत्म हो पाएगा। इसके बाद था एक्स बराबर इतना तो वाई बराबर इतना, तो आपसे d y upon d x हो। सबसे पहले हम d x upon d t करते टी के सापेक्ष में, इसमें d y upon d t करना था टी के सापेक्ष। जिसके बाद आपको सूत्र क्या अनुसार लगता, d y upon d x equal to D y upon d t into d t upon d x, ये वाला सूत्र करके आपको हल करना था। इसके बाद ये सिद्ध करना था आपका, इतना बराबर इतना सत्यापित कीजिए A dash A dash equal to I. इसके बाद था सिद्ध कीजिए, इतना आपको इतना बराबर इतना सिद्ध करना था। इसके बाद आपका इसमें तुल्यता संबंध सिद्ध करना था, y equal to x cube minus x ग्यारह एक्स प्लस पाँच पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा एक्स माइनस वन है। तो इसमें आपको क्या करना था, सबसे पहले इसकी हम d y ऊपर d y upon d x निकालते तो हमारे एक्स बराबर कितने बिंदु आते, प्लस माइनस दो आ रहे थे, प्लस माइनस दो, उसकी वैल्यू रखते, एक्स वाई जो के मान आते वही आपके उत्तर हो जाते। चलिए हम एक बार रखते हैं वाई बराबर दो, तो यहाँ पर आठ हो जाएगा, माइनस कितना हो जाएगा, एट माइनस इलेवन प्लस पाँच, आठ दो आठ पाँच तेरह माइनस ग्यारह। सबसे पहले हमें वैल्यू क्या रखनी थी, एक्स क्यूब की, तो दो रखेंगे, एक बार दो रखते एक बार माइनस दो रखते, तो दो का करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ माइनस दो दूनी बाईस हो जाएगा और प्लस पाँच हो जाएगा। तो इसमें से आठ पाँच घटाएंगे, आठ पाँच तेरह होते हैं, तेरह में बाईस घटाएंगे तो कितना बचेगा, नौ बचेगा। तो हमारे बिंदु कितने हो जाएंगे, दो कामा नौ हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे, दो कामा नौ। इसी प्रकार माइनस दो रख के आपको हल करना था। इसके बाद था समाकलन under root x square minus eight x plus seven, तो हमारा इसका क्या बनता है, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस नौ का होल स्क्वायर बनता, तीन का होल स्क्वायर, तो और a x square minus a square का इसमें फार्मूला लगाना था। इसके बाद बावन पातों की बावन पाँच पत्तों की अच्छी तरह से फेंटी गई ताशों की गड्डी एक के बाद एक तीन पत्ते बिना प्रतिस्थापित के निकाले जाते हैं। पहले दो पत्तों के बादशाह होने तथा तीसरे के का होने की क्या प्रायिकता है। तो सबसे पहले हम बादशाह निकालेंगे तो चार पत्ते होते हैं और टोटल बावन इंटू करेंगे। इसके बाद तीन पत्ते उसके बचते हैं बादशाह के, इसके बाद इक्यावन बचते हैं। इसके बाद तीसरा उसमें देखिए चार पत्ते इक्के के बचेंगे और, और टोटल पचास पत्ते बचेंगे। और इसके बाद इसका आपको गुणा करना था, जितना आपका उत्तर आएगा गुणा करके आपको चाहे ऐसे ही लिख देते तब भी आपका सही हो जाता। इसके बाद है सममित और विषम विषम सममित आव्यूह की परिभाषा दीजिए। यदि सममित आव्यूह ये कोई मानते हैं, कोई आव्यूह अगर उसका ए डैश निकालते हैं और वो अगर ए के बराबर आ जाता है तो वो सममित होता है। अगर ए डैश निकालते हो माइनस ए के बराबर आता है तो विषम सममित होगा। इसे आपको सिद्ध करना था ए बी माइनस ए। इसके बाद प्रदत्त फलन वर्तमान हर समान है, ये आपको सिद्ध करना था। और इसके आपके बाद इसके बाद नेक्स्ट था तो इसकी आपकी प्रवणता कितनी, वक्र का समीकरण क्या आएगा, y cube minus Three x equal to fifteen कितना आएगा? Minus three x equal to fifteen आएगा। इसके बाद था एक, इन दोनों स्वतंत्र रूप से हल करने की प्रायिकताएं इतनी आपको दी गई हैं, तो समस्या हल हो जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, उनमें से कोई एक समस्या, कोई एक समस्या को हल करना हो तो समस्या हल हो जाती तो वन माइनस कर दें ना समस्या हल होने की, ना समस्या हल होने की एक बटे दो इंटू दो बटे तीन, तो यहाँ से तो हमारा कितना आता? दो बटे तीन आता, कितना आता? दो बटे तीन। तो समस्या हल हो जाने की प्रायिकता कितनी आती? दो बटे तीन आती। इसके बाद उनमें से कोई एक समस्या हल कर पाता है तो या तो बी हल कर पाए सबसे पहले, या तो ए हल कर पाता है इंटू बी नहीं कर पाता है प्लस, या फिर बी कर लेता है एक बटे तीन इंटू दो, एक बट एक बटे दो, तो दो से दो खत्म हो जाएगा तो कितना आएगा? एक बटे तीन प्लस एक बटे छः। तो इसके बाद उनमें से कोई एक समस्या हल कर पाता है तो इसकी प्रायिकता कितनी आएगी? एक बटे दो आएगी। इसके बाद था नेक्स्ट, इनके बीच आप बीच की न्यूनतम दूरी ज्ञात करनी थी, तो इनके बीच की न्यूनतम दूरी आपकी कितनी आएगी? नौ बटे अंडर रूट एक सौ इकहत्तर मात्रा का आएगी। इसके बाद था एक्स सिद्ध कीजिए कि आर त्रिज्या गोले अंत संगमायतन इतना होता है। इसके बाद था एक्स वाई जेड के मान ज्ञात कीजिए, तो एक्स बराबर आपका एक आएगा, वाई बराबर दो आएगा, जेड बराबर तीन आएगा। इसके बाद आपको सिद्ध करना था, सिद्ध कीजिए कि इतने बराबर इतना। इसके बाद था व्यवरोधों के अंतर्गत, तो ये आपका कितना आएगा? एक सौ पचास आएगा, कितना? एक सौ पचास आएगा। इसके बाद एक्स बराबर वाई स्क्वायर एवं रेखा एक्स बराबर चार से घिरा हुआ क्षेत्रफल एक्स बराबर ए के दो बराबर भागों में विभाजित होता है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो ए बराबर आपका कितना आएगा? चार की पावर दो बटे तीन आएगा, कितना आएगा? दो बटे तीन। ए बराबर चार की पावर दो बटे तीन। तो ये इस प्रकार ये आपका सोल्यूशन हो जाता है क्लास ट्वेल्थ की क्वेश्चन पेपर का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।